अब क्लास्टिक्स के स्टुडेंट्स हम लुक सिविक्स का चेप्नर नुबर 16 इंडियन सुसाइटी रीट कर रहे थे जिसमें हम क्लॉथिंग को कम्प्लीट कर चुके थे आप हम नियू टॉपिक स्टार्ट करेंगे फूद, फूद में भूचन इंडियन फूद इस पर्फेक्ट ब्लैंड अफ वेरियस कल्चर्स एंड इजिस भारतिय खाना सांस्क्रितिक और यूगों का एक आदस मिश्रण है भारत का जो खाना है वो उसके मसालों के लिए जाना जाता है इस पैसे सच एस चिलीज, टर्मरिक पेपर, क्लॉप्स आर ग्रोवन इन इंडिया जैसे कि यहां पर हमने मसालों के नाम बताएं मिर्ची, हल्दी, काली मिर्च, लॉंग और ग्रोवन इन इंडिया जो कि भारत में उकाय जाते हैं तो हम यह कह सकते हैं कि जो हमारा भारतिय समाज है वो एक आदर्स मिश्रण है बिविन धर्मों का, संस्क्रतियों का, भासाओं का, पहनावे का और खाने का तो नेक्स ट्रोपिक इस म्यूजिक, म्यूजिक में संगी, इन इंडिया, म्यूजिक वी आर हैविंग, घरानाज डिविशनल म्यूजिक संग वाई कभी और संग ओवर दा कंट्री जो डिविशनल म्यूजिक है वो कभी के द्वार गया गया और पूरे देश में वो गया गया है इंडिया के दो प्रमुख न्रत्य हैं क्लासिकल एंड फॉक, जिन मैंसे कई न्रत्य रामायर और महावारत की कहानी को प्रदासरित करते हैं अँडिया नाओ इंडिया आज सॉसाइटी इस प्लान ओव दिष्ट्रेश और धर्मॉख निश्य। Diversity in India is found in terms of race, religion, language, caste and culture Diversity means different विविद्दा भारत में विविद्दा पाई जाती है धर्में, भासा में, जात में और सांस्कृती में Dance, music, vegetables, clothing vary from place to place depending upon the geographical feature of different areas जैसे कि डान्स हुआ नित, संगीत, सबजियां, कपडे ये जगा जगा different, different है, अलग-अलग है वो depend करते हैं वाके geographical features के उपर तो अब बार ही है exercise की जो कि मैं अगली वीडियो में solve करूंगी